सर स्टार्टिंग मैं तुम्हारे कॉंफिदेंस लेवल लगबग जीरो ही था लेंगि आज ऐसे लग रहा है कि अब कॉंफिदेंस लेवल आज से और कोई प्रॉब्लम नहीं आरहे हैं। आज हमें अच्छा लगा है प्रेक्टिकल करके आप थोड़ा सा लग रहा है कि हम अपने आपको सिविल इंजिनियर बोल सकते हैं मतलब लग नहीं रहा था कि हम लोगों से ओने वाला लेकिन अब मतलब हम लोगों से इतना जादे हो गया कोई साओी प्रोजेक्ट मिले मतलब उसका नार्मली अम लोग कि लेड़ेंगे इससे पहले कभी आपने से पहले कभी नहीं में अच्छा लग रहा है आप बढ़िया और सवागाते दोस्तो एक बार फिर से आपके अपने यूटूब चेनल सिविल गुरू जी में जहां हम बा तो चल कर देखते हैं, कि किस तरह से उन लोगों ने acceleration layout की planning की है, क्या planning की है, किस तरह से उन लोगों ने यहाँ पर चूना मारकिंग की है, यहाँ पर हमारे ट्रेणी जो मह प्रूफर्म कर रहे है, तो ज़र्ण पूछना चाहते हैं, से बताईए आपने कैसे किया सर इतना प्यारा मार्किंग किया है चुने का तो कैसे आप लोगों ने इतने इच्छे से कर पाया है सबसे पहले बेसिक चीज होती हर सिविल इंजिनर को आना चाहिए लेकिन जो कॉलेज में जाते वहां पर यह पड़ाते हैं नहीं सिखाते हैं टान्शिप लेओट किया आज हमने चेंटरन लेओट किया कोई सिससाब से हमें दो पंब सेल्ग करना चाहलो कर दिया जो अपना प्लाट बॉंडरी फिक्स करके उसटर्ग कोई हर एक चीज को फॉलो करते हुए जिरो जिरो लेवल से एकस डायरेक्शन और वाय डायरेक्शन में हमने अपना प्लॉट के जो भी कॉलम के फुटिंग के जो पॉइंट आने वाले उससे सब से हमने मार्क करना चालू कर दिया बिल्कुल जैसे अपने बनाई है तो कैसे मतलब आप लोगों ने इसको फाइंड किया हुआ ये इसको पकड़ते हुए आप लोगों वेल फुटिंग मार्क किरी डिया है थिस दो नौकट में डेसे हमने वम ड्राइह से था उस यह से बार जो इंटर्सेक कर रहा ड्ендники हिशाब से जो 0 przy यहां पर इंटरिक कर रहा था तो हमने यहां से जो फुटिंक का साइस था हमारा च्र rasp फूटिंग का साइस था हमारा भी दाए क sao य। ऐधा है तोन Elias और उनला गीण कैसा फुटिंग तो सो यहां से सो एक मिटर वहाप है एक मिटर यहां पर फाइदा क्या होगा हमें फाइदा यह होगा पहले तो हमें शेट्रिंग लागाने के लिए जो एक्स्ट्रा स्पेस होनी चाहिए और उसके बाद जो हम कॉंक्रीटिंग करेंगे उसके लिए थोड़ा जगार रहेगा शेट्रिंग लागा नहीं तो स्वाइल जो भी अपना से वाटर सिमेंट रिश्यों वह खराब ना करें इसलिए हम एक्स्ट्रा एक्सक्राइशन करत बहुत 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 शुक्री आपका मंगेस बॉइंग से दिक्कते यह आई हैं कि सबसे पहले हम दो जो रेफरेंस पॉंट लिया वहां से हमें में टेप करने में भी दिक्कत आती है क्योंकि हम अगर स्टील टेप की जगा प्लास्टिक टेप यूज करेंगे तो हमें फ्रेइब करने में दिक्कत आती है पॉर साल का पैसी अन फेवरबल कंडिशन इवैसे खराब हो चुका है तो हम यहां पर भूर जी बनाएंगे करने में हमें कोई दिक्कत ना हो उस समय प्लॉटिंग करने में अच्छा और कभी आपने यह दिक्कत हुई है आपको अभी जो आपने प्रास्पाहं किया था हां सर इस्टार्टिंग में थोड़े थोड़े एरर आ रहे थे फिर हम उस एरर को करेक्ट किये क्योंकि सर्जब प सब्सक्राइब करेंगे जैसे हमने प्लॉट मार्क करेंगे जैसे हमने प्लॉट मार्क कर दिया जो लिजिए हमने जाल चाहने दिया सब करेंगे जो दोरी की विएप से सबको बांदेंगे जब बांदेंगे तो प्रॉस्टेशन हो जाएगा दो दोरियों का और कॉर्ट सेक्शन हो जाएगा इसका मतलब यह है कि हमारा यहां पर इंटरसक्ट वह तो यह पॉइंट है क्वाल में यह पुटिंग डालेंगे उसके बाद हम ढूंग पढ़ेंगे उसमें जैसे इस ड्राइंग में हमारी दोफ माग कर देंगे और अश्य एस पूरी प्रोसेजर आपने करी है अचा इसमें आश्यत आप लोगों जो सेंटराइन ले आउट कर रहे हम तो यह क्यों कर रहे है इसका फंक्शन क्या है हमारे साइट पर है साइंटर लेयाऊट के मेन फंक्शन है कि हम अपनी फूटिंग माग यहां पहले हमने देखा है कि यह सेंटर कहां से पास हो रहा है यह ग्रिड लाइन्स बनाई जाती है पहले ग्रिड लाइन्स बनाई गई है देन हमने यह देखा है कि यह सेंटर कहां से पास हो रहा है जैसे यह सेंटर कहां से पास हो रहा है और इदर से एसे पास हो रहा है तो इसको हमने नाम दे दिया एटू ताकि हमें परफॉर्म करना सिंपल हो जाएगा ग्राउंड पे इस तरीके से हमने सब के इसमें डिफिकल्ट होता है यह डबल ला होता है जी सर और लेन फुटिंग के सेंटर से कौन से ग्रीट क्रॉस कर रही है जी सर का फुटिंग का नाम सर देखना होता है जैसे इसका नाम है F1 C1 दैन यहां इसके साइजेस दिये हुए फुटिंग के जब F1 है तो 1800 1800 प्लस 100 100 में एक्स्ट्रा लिके चलते हैं वो साइज है और एक F2 साइज है 1500 1500 इस तरीके से हम परफॉर्म करते हैं बिल्कुल मैं चलिए तो इससे पहले मैं आपने कुछी सेंटरान लियाओ देखा हुआ था नो सर फर्स टाइम कर देख रहे हैं साइपर कर लगा में आपको बहुत अब कभी आप साइट पर जाओगे तो इसमें जो जो दिक्कते आती है जो जो दिक्कते आप लोगों ने फेस किये संटरान लियाओ करते हुए यह सब प्रॉबलम आप आसानी से फाइड आओ कर पाओगे जी सर अब पते कि एरर कहां हो सकती है पहले उससे ही रिमूव कर र ही डॉबलब साइट पे आने से डरते थै तो आज ज़े हम लोग आपर आप आ के मतलब ले या आउट कर रहा है और सेंटर वल्याओट मतलब लगने रहा थी नहीं रहें हम लोगों से अलने वाला है लेकिन अब मतलब हम अम जोते हितिना जादे हो गया कि मोई साब पूलिए बनाते हैं कि अगर बाई दफी हम लोग लोकर को पता रहता है कि दुबारा करना तक करते हैं लिए पार बनाते हैं ताकि आने चालू कि उपmb稳 डुग होगा complicated परफॉर्म नहीं कर पाँ उसके लिए काफी टाइम लगेगा और विवेश्ट भी टाइम क्या क्या दिक्कते आई हैं आपको लेयाउट करने में सबसे पहले यह बताना चाहता हूं किसी भी सेंटर लाइन को लेयाउट करने से पहले अच्छी पढ़ना चाहिए कि जब तक ट ख़ेड़े बांदी वेल्कुल उसके बाद में अमने सर उसमें जो क्रोष बना वहां पर पोइंट मिल गया हमको प्रोपर रूप से उस पोइंट पे फिर हमने पोड़र डाल के फिर बान में उन्ने चैक किया चार तरब से इंच टेप के साहिए इसमें आपको दिक्कत आई करके आपने फिर बाद में थ्रडिंग करते हुए लेयाउट किया चुना उना डालने में कहीं दिक्कत आती है सर आपको जड़ा बताइए मुझे क्या होता एक सर चुना लोग डालते हैं तो यह आपने कैसे सॉल आउट किया था सर इस चूना डालने के लिए हमने दो बंद आपने लिए रख लिए इंसे टेप को क्रोस मिलाया बिलकुल और दोनों तरब से प्रोपर रूप से ड्राइंग के अल्प से जो ड्राइंग अर्टेक्शन दिया हुआ था उसके प्रोपर रूप से पढ़के आरम दो बंदों ने एक तरफ पकल लिए उसको आउटर से है कि आज ऐसे लग रहा है कि अब कॉन्फिदेंस लेवल ओटमेटिक हाई हाई लेवल अफ होज गया कोई प्रोब्लम नहीं आ रही है तो लोग जो मिस्टेक करें गयो आप लोग आसानी से कोई प्रोब्लम नहीं आई अप शायद बिलकुल कन्फूजन पूरी तूर होगा मैं पंजाब से हो मेरा नाम रकेश कुमार है मुझे यहां आने पर बहुत जारा खुशी हुई है मेरे पास पहले कोश्वी कॉन्फिदेंस नहीं था आने के बार काफी लेवल हाई हो चुका है मैंने एक करके पॉइंट सभी को अच्छी तरह फोलो किया है ताकि आगे जाक नग्सराइं मेरे प्रौपर फुटिंग कर सकते हुआ पतु क्योंकि हमारी प्लोट बहुत बड़ा होता है और हम लोग कही पर भी हमारा कॉलब और फुटिंग प्लेश कर देंगे तो बाद में घर हमारा सूपे जोगा तो हमारा कॉलम हमारी वॉल से बराबर मेच नहीं कर पाएगा। इसके लिए हम लोग बिलकुल और बॉर जी के वारे में कुछ कहना चाहेंगे सार अब बूर्जी बनाते हूए आपने आपको मतलब बतागा में बूर्जी के बारे मेंसे पानी की शय करते हूं का फंड सकते हैं तो इसलिए हम को साथ सब मेहनत किया हुए खतम हो जाता है इसलिए हम उसे पार्ट जा चार पांच मीटर दूर के हसाब से एक थांग सै जैसा बिल्कुल पका निशार सीमिट के साथ निशान दे सकते ताकि उसके di baru हम दुबारा काम शुरू का सकते हैं उसको हम भूर जी का सकते हैं बहुत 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 शुक्री आपका राकेश बहुत बढ़ी अच्छा लगा गुड़ अफ्रून हो सर सबसे पहले तो मैं यह बताऊंगा कि कल हमने जैसे किया था टॉन्चिप लेओट मनले प्लाट की मार क करें तो यह हम कीया है तो यह हमने डिए का किया है हमारा आटथा टे हमने के जयासे हमारे जी आछेव ने आफिर आइट है तो यह हमने हमने अक्शिध में हमारे जूटिंग का साइस था यह मारसा ब्लू कौल होiste M & M M & M M & M extra ले लिया तो उसका परपस यह होता हा है कि हम साइड पे जब हम एग्सेविशिन करवाएंगे तो उसका परपस ही होगा कि जो हमारा कांक्रिटिंग जब हम करेंगे तो वो साहिआल के कंटेक्ट में नहीं आएगी अगर वो साहिल के कंटेक्ट में आ जाएगी तो हमारा जो वाटर सिमेट रेशयो है वो डिस्टर्ब हो जाएगा तो वो डिस्टर्ब हो जाएगा तो हमारी स्टरंथ में दिकत आ जाएगी स्टरंथ वो गेन नहीं कर पाएगा पूरी और उसके बाद क्या होता है कि अगर जो नार्मल सा पड़ा था एक्जाम पास करने के लिए तो आज हमें अच्छा लगा प्रेक्टिकल करके आप थोड़ा सा लग रहा है कि हम अपने आपको सीवल इंजिनियर बोल सकते हैं तो थेंक यू इस अपरचुनुटी के लिए शुक्रिया बहुत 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 को करें थूड़ा सथा इरे राता है सर था स्टेम कर आइब सुपित लाइब में तो तो आयोगा सर तरो और दोबारा घाटनल चेक कर गिएच्छय करके 25 बाद सर सब्स्सक्रान बिल्कुल धIFर बिल्गुल करने के बाब में रीट काइन मार्कर जिल्क्रत पांच दसन एमें का डिफेट दूबारा चेक करें के ठीक कर लिया और यह चुने की मार्कियों करी है तो इसमें को क्या-क्या साउधानी बरत नी होती है जो चुना मार्ने के लिए पहले सर हमारे जो कलम का है ऐफ़ान फुटिंग फुटिंग का हमारा था 1.8 मीटर तो एक्स यह चुना मार्ने सीधे सीधे होना चाहिए स्टैट लाइन होना चाहिए नहीं तू एक्सरबिसन के लिए जो अंदर जगा प्लेश अच्छी नहीं होगा सर्व बिल्कुल चलिए बहुत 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 शुक्रिया आपका राहों प्लेशन के तो अपने आपको जो अर दोग हें दो आख आपहां फूर्साक है तो अब लोग किस तो टुर्वित रट नर्साक वश्क्त है और अचल साइब पूर रिर में पूल ग्रीड दिया है और इधर गने अर। और अब जियो जो भी शेंटर लाइं मार्क किरी वा जी सेंटर लाइन-जो हाई वो हमारी फूटिं की सेंटर होगी है वहाँ पर हम लोग अपना खडा करेंगे नुग और फूटिंग को एक्षवेशन करने के लिए हम लोग कि अच्छी एकदें पर जब alcanzar है इक बार अच्छी कुछ और ये करें तो पहली बार रहा परफॉर्म्स किये थैं लाइट में लेयाउटिंग उसके प्रोपर एकदम जमीन पर उतारना है अब फूटिंग जैसे अगर अगर अच्छी से लेयाउटिंग नहीं किया तो हम लोगी की कॉलम टेरी वागेरी हो जाएगी है और प्लेसिंग उसकी सही नहीं होगी और ब्रीक मेशनेरी भी संद्ध उ सब्सक्राइब करेंगे तो परफॉर्म करा पाएंगे बिल्कुल सेंटर लाइन लियाओट एक बार हो गया उसके बाद सर्मलगी एक्सावेशन हो जाएगी तो इसके लिए हमको बुर्जी बनाने पड़ती है क्योंकि यह सब हट जाएगा समान हां तो बुर्जी इसलिए बन सब्सक्राइब करेंगे तो आपने देखा दोस्तों हमारे ट्रेनिज किस तरह सेंटर लाइन का ले आउट इतने शांदार तरीके से उन्होंने चुना मार्किंग करते हुए प्रॉपर तरीके से बिना किसी एरर के 0-0 mm डायगोनल मेच करते हुए परफॉर्म किया है इसी तरह आप लोग भी अपनी छोटी छोटी जो साइट के स्किल्स होती है यह हमको बहुत ज्यादा ग्रोफ देती है दोस्तों साइट पर जब हम लोग इसको परफॉर्म करते है तो कहीं ने कहीं हमार अपनी सीट बुक कराईए इसी तरह से साइट की और अच्छी डीटेल और छोटी छोटी जो बारिक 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 बाते होती है यह हम ऐसी डीटेल आप लोग के साथ प्रवाइड करते रहेंगे तब तक के लिए जय हिंद जय भारत बंदे मात रहूं